Hello friends, welcome all of you in quality and facts. दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं INDIAN FOREIGN POLICY का लेक्चर नंबर 19 और इसके अंदर हम देखेंगे इंडिया की लुक वेस्ट पॉलिसी। तो पिछली वीडियो में हमने लुक ईस्ट या एक्ट ईस्ट पॉलिसी देखी थी, आज हम डिटेल में देखेंगे लुक वेस्ट पॉलिसी को। तो मैप के ऊपर देख लीजिए, जितने भी इंडिया की वेस्ट में ये कंट्रीज है जिसे मिडल ईस्ट कहा जाता है, इन सभी देशों के साथ भारत के संबंधों को सुधारने के लिए जो प्लान लाया गया था या पॉलिसी लाई गई थी उसे लुक वेस्ट पॉलिसी कहा जाता है। तो दोस्तों शुरू करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों, भारत की पश्चिम की ओर देखो नीति पूर्व की ओर देखो नीति की संभावनाओं और लाभों से प्रेरित होकर अपनाई गई। सबसे पहले हमने 1991 में लुक ईस्ट पॉलिसी अपनाई। जब लुक ईस्ट पॉलिसी के पॉजिटिव परिणाम हमारे सामने आने लगे और उससे हमें लाभ होने लगा तो 2004-2005 में प्रधानमंत्री नर, अ, अ, मनमोहन सिंह द्वारा लुक वेस्ट पॉलिसी अपनाई गई। इस नीति के तहत भारत ने पश्चिम में स्थित अपने पड़ोसियों के साथ अपने संबंध सुधारने की कोशिश की है। इसके तहत इजराइल खाड़ी सहयोग परिषद व ईरान के साथ संबंध बेहतर करने का लक्ष्य रखा गया है। इस नीति के तहत भारत ने ईरान के साथ आतंकवाद से मिलकर लड़ने और चाबहार परियोजना के शाहिद बहेश्ती बंदरगाह के पट्टे को खरीदने का करार किया है। दोनों देशों ने जिन मुद्दों पर रजामंदी दिखाई है उसमें दोहरे कराधान एवं राजस्व चोरी से बचने, प्रत्यर्पण संधि के क्रियान्वयन, स्वास्थ्य एवं चिकित्सा समेत व्यापार की बेहतरी के लिए विशेष समूह बनाने जैसी कई बातें शामिल हैं। ईरानी राष्ट्रपति का यह संकल्प है कि हम आतंकवाद और चरमपंथ से लड़ने के लिए प्रतिबद्ध हैं। भारत की दृष्टि से ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही भारत प्राकृतिक गैस और पेट्रोकेमिकल क्षेत्र में भी सहयोग का फैसला, अ, भारत ने लिया है। तो यहाँ पे देखिए, भारत के लिए चरमपंथ से लड़ने के लिए और आतंकवाद से लड़ने के लिए ईरान क्यों महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो, ईरान, ये पूरा आपका ईरान है और ईरान के साथ पड़ता है आपका पाकिस्तान। पाकिस्तान प्रायोजित आतंकवाद भारत के लिए बहुत बड़ा खतरा है, क्योंकि ईरान कहता है कि हम भी आतंकवाद, अ, से जूझ रहे हैं और आतंकवाद को जड़ से ख़त्म करना चाहते हैं। तो कहीं ना कहीं भारत का जो पाकिस्तान को अलग थलग, थलग करने का लक्ष्य है आतंकवाद के मुद्दे पर, ईरान से मदद के बाद ये और ज़्यादा गति पकड़ेगा।
ईरान के साथ संबंधों में सुधार के और भी कई महत्वपूर्ण बिंदु हैं, जैसे गौरतलब है कि पश्चिम एशिया के अरब देशों के बीच आपस में काफी संघर्ष होते रहते हैं। भारत इस क्षेत्र में शांति व सद्भाव बढ़ाने के लिए प्रतिबद्ध है। भारत की ऊर्जा का लगभग पैंसठ प्रतिशत फारस की खाड़ी से आता है और क्रूड तेल, जिसे कच्चा तेल कहा जाता है, इसका भी छियासठ प्रतिशत से ज़्यादा भाग यहीं से आता है। इस नीति के तहत भारत ने सबसे पहले ईरान के साथ अपने संबंधों को सुधारने की कोशिश की है। भारत ये जानता है कि ईरान एक बड़ी क्षेत्रीय शक्ति है जिसकी भौगोलिक स्थिति उसे पड़ोसी क्षेत्रों जैसे फारस की खाड़ी, पश्चिम एशिया, कोकेशस, कैस्पियन सागर तथा दक्षिण व मध्य एशिया में महत्वपूर्ण बनाती है। विश्व के प्राकृतिक गैस का 10 प्रतिशत भंडार रखने वाला ईरान ओपेक देशों में सबसे बड़ा, दूसरा सबसे बड़ा तेल उत्पादक देश है। इसके चलते भारत और ईरान के बीच ऊर्जा क्षेत्र में सहयोग के व्यापक व्यापक अवसर उपलब्ध है। तो ईरान, पहले ही आपको मैंने मैप पे दिखाया कि ईरान हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ईरान, यहाँ पे ईरान पड़ता है। अगर हमें अफगानिस्तान के साथ व्यापार करना होता है तो हम पहले व्यापार कैसे करते थे? ये इधर से होते हुए इजिप्ट के पास ये स्वेज कनल होते हुए, और इधर से हम क्या है, ऊपर से आपका ये आपका रशिया हो गया, रशिया के साथ व्यापार करते थे। अफगानिस्तान के लिए डायरेक्ट हमारे पास कोई भी इस तरीके की फैसिलिटी नहीं थी, हमें घूम फिर कर आना पड़ता था, पूरी परिक्रमा करनी पड़ती थी ऊपर मिडल ईस्ट और रशिया में जाने के लिए। लेकिन क्योंकि हम ईरान के साथ हमने चाबहार परियोजना साइन की है, चाबहार बंदरगाह ईरान के अंदर है, तो ईरान के साथ डायरेक्टली हम यहाँ पे हमारा एक बंदरगाह होगा जहाँ हम डायरेक्टली यहाँ पे व्यापार कर सकते हैं। और यहाँ से स्थल मार्ग से यानी राजमार्ग यहाँ से बनाया जाएगा चाबहार परियोजना के द्वारा, जो डायरेक्टली हमें अफगानिस्तान के साथ कनेक्ट करेगा और मिडल ईस्ट के दूसरे देशों के साथ हमें कनेक्ट करेगा। और पाकिस्तान जो बीच में रोड़ा बना हुआ था वो कहीं ना कहीं यहाँ से कट हो जाएगा। ठीक है, तो चाबहार बंदरगाह के बारे में भी क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं, तो इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन पूछा जाता है कि चाबहार बंदरगाह किन दो देशों के बीच है या किन तीन देशों के बीच है। बेसिकली दो देश है, भारत और ईरान। भारत द्वारा बनाए जा रहे चाबहार बंदरगाह से भारत, ईरान और अफगानिस्तान, ये तीन देश यहां पे आगे। भारत, ईरान और अफगानिस्तान के बीच सीधे बंदरगाह इसके द्वारा स्थापित किए जाएंगे और इस इलाके में बढ़ते चीन और पाकिस्तान के असर इसके द्वारा कम हो जाएंगे।
चाबहार समझौता भारत को मध्य एशिया से सीधा जोड़ देगा, जैसा कि मैंने पहले ही आपको बताया। साथ ही रूस तक भी भारत की पहुंच आसान हो जाएगी। भारत की पश्चिम की ओर देखो नीति आतंकवाद के खिलाफ जंग से भी प्रेरित है, क्योंकि कट्टर इस्लामी समूह इसी क्षेत्र में है जिसमें अलकायदा, आईएसआईएस, जैश ए मोहम्मद जैसे आतंकवादी समूह शामिल हैं। यानी अगर हम अपनी पश्चिम की ओर देखो नीति को सुदृढ़ करते हैं तो कहीं ना कहीं इन आतंकवादी समूहों से हमें इजाद मिल सकती है और आतंकवाद से लड़ने में हमें मदद मिल सकती है पश्चिमी देशों से। यदि पाकिस्तान को आतंकवाद के मुद्दे पर अलग थलग करना है तो भारत को अपनी पश्चिम की ओर देखो नीति को और अधिक सुदृढ़ करना होगा। अब दोस्तों यहाँ पे एक चीज आपके दिमाग में पहले से क्लियर होनी चाहिए, एक है आपका पश्चिम और दूसरा है पश्चिम की ओर देखो नीति और देखो नीति। दो चीजें अलग-अलग है, पश्चिमी देश अलग है और पश्चिमी, पश्चिम की तरफ देखो नीति अलग है। पश्चिमी देश जो वेस्टर्न, जिसे कहा जाता है वेस्टर्न कंट्रीज, वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर बेसिकली यूरोप आता है, अमेरिका आता है, यूरोपियन कंट्रीज जितनी भी है उन्हें वेस्टर्न कंट्रीज कहा जाता है। तो पश्चिम की ओर दे, देखो नीति के अंदर हमने ये पश्चिम के देश नहीं लिए हैं, यूरोप या फिर अमेरिका, इन देशों को हमने इसमें शामिल नहीं किया है। ये चीज़ आपके दिमाग में क्लियर होनी चाहिए। पश्चिम की ओर देखो नीति बेसिकली क्या है? पश्चिम की ओर देखो नीति है अपने जो हमारे पड़ोसी देश है, पश्चिम के जो हमारे पड़ोसी देश हैं, जैसे हमारे लुक ईस्ट पॉलिसी हमने देखी थी, जो हमारे ईस्ट के अंदर हमारे पड़ोसी देश है केवल उन्हीं तक ही सीमित थी हमारी लुक ईस्ट पॉलिसी। उसी तरह तरीके से लुक वेस्ट पॉलिसी भी हमारी जो हमारे तुरंत हमारे पड़ोसी देश आते हैं उन्हीं तक ये सीमित है, ना कि इन पश्चिमी देशों तक। ठीक है, तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट थी यहाँ पे। तो पश्चिम की ओर देखो नीति की आवश्यकता क्यों है, ये क्वेश्चन हमेशा दिमाग में रहता है कि आखिर ये नीति क्यों लाई गई। तो सबसे पहले ये मैप के ऊपर आप देख लीजिए, उसके बाद हम पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। ये हमारा इंडिया है, इंडिया का जो सी रूट आप देखोगे यहाँ पे, ये पश्चिम में यहाँ तक कनेक्ट होता है। उसके साथ दूसरा सी रूट हमारा रेड सी होते हुए, सुएज कनल से होते हुए यूरोप तक भी जाता है और आपका पश्चिमी एशिया और मिडल ईस्ट तक भी ये जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट पश्चिम की ओर देखो नीति इसलिए बन जाती है क्योंकि जितने भी यहाँ पे आप देश देख पा रहे हो, आपका यूएई, यूएई जो हमारा है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, ये हमारे फॉरेन के जितने भी हमारे आ, फॉरेन में जो हमारी लेबर पावर है, सबसे पहले और सबसे ज़्यादा लेबर पावर, इसको मैं बंद कर लेता हूँ, ओके, सबसे ज़्यादा लेबर पावर जो हमारी है वो यूएई में है, कतर में है, बहरीन में है, ईरान में है, इराक में है, सऊदी अरबिया में है। ठीक है, तो सबसे पहले तो हमारे जितने भी मजदूर है या हमारी जो लेबर है या मैन पावर है वो इन देशों में है। और मैन पावर का फ़ायदा भारत के लिए क्या है, ये जितनी भी लेबर है ये फॉरेन इन्वेस्टमेंट या फॉरेन पूंजी को भारत में भेजती है, जो भारत के वित्त के लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, ये जितने भी देश हैं इन्हें खाड़ी देश कहा जाता है और खाड़ी देश बेसिकली पेट्रोकेमिकल उत्पाद और गैस के लिए जाने जाते हैं, यानी ऊर्जा के जितने भी संसाधन हैं वो इन देशों से हम पूरा कर सकते हैं। तीसरी चीज़, क्योंकि यहाँ पे आतंकवाद संबंधी गतिविधियाँ इन्हीं देशों से उभरी है, ईरान से, इराक से, सीरिया से, ठीक है, जितने भी आतंकवादी गुट है यहीं से उभरे हैं, तो इन देशों के साथ अगर हम सहयोग करते हैं तो कहीं ना कहीं आतंकवाद को भी हम यहाँ पे ख़त्म कर सकते हैं। उसके अलावा जियोग्राफिकली भी ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पे पाकिस्तान हमारा एक बहुत बड़ा दुश्मन है और जब हम दुश्मन के दुश्मन के साथ, दुश्मन के दुश्मन के साथ मित्रता करेंगे, जब ये ईरान हमारा यहाँ पे मित्र बन गया तो डेफिनेटली यहाँ पे हम हैं, यहाँ पे हमारा मित्र है, तो बीच में पाकिस्तान को भी अपना रुख नर्म भारत के प्रति करना पड़ेगा। ठीक है, तो पॉइंट्स में इसको देख लेते हैं। सबसे पहले देखिए, भारत सरकार ने वर्ष 2004 के अंदर प्रवासी भारतीय मामलों के लिए मंत्रालय की स्थापना की, क्योंकि हमारी बहुत सारी लेबर फॉरेन के अंदर है और खाड़ी देशों के अंदर है, उनकी समस्याओं को सुलझाने के लिए। गौरतलब है कि अरब खाड़ी राज्यों में 2012 में भारतीयों की संख्या लगभग 5.7 मिलियन थी, जो 2018 तक बढ़कर 8.5 मिलियन हो गई। यानी आप देख सकते हैं 85 लाख से ज़्यादा जो हमारी लोग हैं वो इन खाड़ी देशों में रहते हैं और अपनी आजीविका का अर्जन करते हैं। खाड़ी देशों में स्थित भारतीय विदेश पूंजी द्वारा, जितने भी खाड़ी देशों में स्थित भारतीय लोग हैं वो विदेश पूंजी द्वारा देश के वित्त में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। 2012 से लेकर 2018 की अवधि में इस क्षेत्र में विदेशी पूंजी का भंडार, इस क्षेत्र से विदेशी पूंजी जो आती थी चौंसठ अरब डॉलर से बढ़कर उन्यासी अरब डॉलर हो गई है। खाड़ी क्षेत्र एक प्रमुख आर्थिक भागीदार के साथ-साथ तेल और गैस का प्रमुख स्रोत है। इसके परिणाम स्वरूप खाड़ी सहयोग परिषद जीसीसी देशों के साथ बातचीत व भारत का मेल मिलाप में वृद्धि हुई है।
भौगोलिक रूप से खाड़ी भारत का काफ़ी फैला हुआ पड़ोस है और मध्य एशिया के साथ जुड़ने की एकमात्र कड़ी है, क्योंकि पाकिस्तान से डायरेक्टली हम मध्य एशिया से नहीं जुड़ सकते हैं, तो खाड़ी देशों से हम डायरेक्टली मध्य एशिया से जुड़ सकते हैं। यूएसएसआर के पतन के बाद पश्चिम एशिया की भौगोलिक सीमा का बहुत विस्तार हुआ। तो पहले पश्चिम एशिया में आप देखते थे ये यूएसएसआर था, जो कि बाद में जब ये यूएसएसआर का विघटन हुआ तो वो सीआईएस में डिवाइड हो गया और कहीं ना कहीं मिडल ईस्ट का विस्तार हुआ, जिसके कारण इसे ग्रेटर मिडल ईस्ट के नाम से भी जाना जाता है। यह क्षेत्र भारत की ऊर्जा की निरंतर बढ़ती जरूरतों का स्रोत है। वह भारतीय वस्तुओं, सेवाओं और कुशल जनशक्ति के लिए भी बहुत बड़ा बाजार है। ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसकी वजह से लुक वेस्ट पॉलिसी हमने अपनाई। सबसे पहले भारत की बढ़ती ऊर्जा की ज़रूरतें, ऊर्जा के अंदर सबसे पहले आपका पेट्रोल आ गया, दूसरा आपका गैस आ गया, तो ये दोनों ऊर्जा ज़रूरतें हम आ, इन वेस्टर्न कंट्री से प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद भारतीय वस्तु, भारत के अंदर जो वस्तुएँ उत्पादित की जाती है उसके लिए भी एक प्रकार से बहुत बड़ा बाजार है, वहाँ पे निवेश करने के लिए। सेवाएँ, सेवाएँ जैसे बैंकिंग सेवाएँ हो गई, टेलीकम्युनिकेशन सेवाएँ हो गई, या भारत की जितनी भी बड़ी-बड़ी नवरत्न कंपनियाँ हैं वो डायरेक्टली इन देशों के अंदर अपनी सेवाएँ दे रही है और भारत के लिए वित्त वहाँ से इकट्ठा कर रही है। और कुशल जनशक्ति जो हमारी है, लेबर है, वो भी डायरेक्टली वहाँ से अपनी आजीविका अर्जन कर रही है। इसलिए पश्चिम की ओर देखो नीति की आवश्यकता भारत द्वारा महसूस की गई। पश्चिम की ओर देखो नीति के क्या लाभ हो सकते हैं भारत के लिए? वैसे ये सारे जितने भी मैंने आपको बताए ये सारे लाभ हैं। इसके अतिरिक्त कुछ और भी पॉइंट है, जैसे लुक वेस्ट नीति के कारण इस क्षेत्र में भारत के आगमन के साथ-साथ पाकिस्तान व चीन का प्रभाव कम होगा। भारत के खाड़ी देशों से अच्छे संबंधों के चलते पाकिस्तान ने ना चाहते हुए भी भू राजनीति से भू अर्थशास्त्र की ओर अपने आप को स्थानांतरित करना शुरू कर दिया है। तो पाकिस्तान पहले अड़ियल बनता था, वो वो बोलता था कि ये हमारी जो भू राजनीति है, जियोपॉलिटिक्स है, भारत क्योंकि यहाँ पे है, पाकिस्तान यहाँ पे है, तो ये एक प्रकार से अड़ंगा बना हुआ था पश्चिम देशों के साथ हमारे संपर्क के लिए। लेकिन जब भारत ने डायरेक्टली यहाँ पे ईरान के साथ, इराक के साथ, सीरिया के साथ, अजरबैजान के साथ या फिर, या फिर मध्य एशिया के साथ जैसे जैसे अपने संबंधों को बढ़ाया, वैसे वैसे पाकिस्तान की यहाँ पे इंपॉर्टेंस कम होती गई और पाकिस्तान को लगने लगा कि अब जियोपॉलिटिक्स के जगह हमें क्या है, जियो इकोनॉमिक्स अपनाना पड़ेगा, क्योंकि अगर हम यहाँ पे अड़ियल बने, हम यहाँ पे ईरान के साथ डायरेक्टली व्यापार नहीं होने देंगे, अफगानिस्तान के साथ व्यापार नहीं होने देंगे, तो ईरान भी हमारे साथ व्यापार नहीं करेगा, अफगानिस्तान भी नहीं करेगा और पाकिस्तान कहीं ना कहीं लॉस में जाएगा। इसलिए पाकिस्तान क्या है, यहाँ पे भू राजनीति से भू अर्थशास्त्र की ओर बढ़ने लग गया है। इस नीति से भारत को ईरान, अफगानिस्तान और मध्य एशिया तक जमीनी पहुँच हासिल होगी। वर्तमान में भारत को ईरान और मध्य एशिया तक पहुँचने के लिए पाकिस्तान की इस तरीके से परिक्रमा करनी पड़ती थी। ठीक है, भारत दक्षिण एशिया और खाड़ी सहयोग परिषद के बीच मुक्त व्यापार को प्रोत्साहित करने में पाकिस्तान के साथ सहयोग का सुझाव भी दे सकता है। इंटरकनेक्टेड बिजली ग्रिड, प्राकृतिक गैस पाइपलाइन और अंतर्राष्ट्रीय राजमार्ग सड़कों जैसी परियोजनाएँ भारत को एक नई रणनीतिक पहुँच या रणनीतिक ऊंचाई पर पहुंचाएगी। भारत की पश्चिम की ओर देखो नीति के लिए नौ सूत्रीय एजेंडा। जितने भी विशेषज्ञ हैं, जितने भी फॉरेन पॉलिसी के एनालिसिस्ट हैं, उन्होंने नौ सूत्रीय एक नाइन पॉइंट एक एजेंडा दिया है। अगर हमें वेस्ट के अंदर अपनी पॉलिसी को मजबूत करना है तो ये नौ सूत्र इस प्रकार से है। सबसे पहला जो तत्, सबसे पहले आप देखोगे भारत के पश्चिम की ओर देखो नीति के नौ तत्व हैं जिन्हें प्रासंगिक look west, pertinent look west policy के तौर पर जाना जाता है। ठीक है, तो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि पर्टिनेंट लुक वेस्ट पॉलिसी क्या है। Pertinent look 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 west policy से हमारा अभिप्राय है जो नौ तत्व दिए गए हैं वेस्ट में संबंधों को मजबूत करने के लिए, जब हम इन्हें अपना लेंगे तो उसे कहा जाएगा प्रासंगिक लुक वेस्ट पॉलिसी। सबसे पहला पॉइंट है भारत का इस क्षेत्र के लिए अमेरिका के प्रभाव से मुक्त एक स्वतंत्र दृष्टिकोण। आप देखोगे जितने भी आपकी आ, हमारे वेस्टर्न पड़ोसी है, ईरान हो गया, इराक हो गया, अफगानिस्तान हो गया, सीरिया हो गया, जॉर्डन हो गया, ठीक है, जितने भी देश है यहाँ पे कभी ना कभी अमेरिका की आर्मी रही है या अभी भी वहाँ पे आ, अमेरिका की आर्मी शांति स्थापना के लिए मौजूद रहती है। अफगानिस्तान, इराक, ईरान, यहाँ पे आ, मतलब अमेरिका का बहुत ज़्यादा हस्तक्षेप यहाँ पे है। तो विशेषज्ञों का मानना है अगर हमें लुक वेस्ट पॉलिसी को मजबूत करना है तो अमेरिका के प्रभाव से मुक्त हमें क्या करना पड़ेगा, अपनी foreign POLICY वहां पे बनानी पड़ेगी। दूसरा पॉइंट है अपने हितों के प्रति प्रतिबद्धता। सभी को पता है ये क्षेत्र गंभीर आंतरिक अंतर्विरोधों से घिरा हुआ है। मध्य पूर्व में कई मुद्दों पर टकराव की स्थिति है।
ये स्थिति आप देख सकते हैं, जैसे अरब, इजराइल, शिया, सुन्नी, काबुल, इस्लामाबाद। तो कोई भी देश इन मुद्दों के ऊपर हस्तक्षेप करने का इच्छुक नहीं है, क्योंकि अगर कोई भी देश इन मुद्दों के ऊपर हस्तक्षेप करेगा तो उसे पेट्रोकेमिकल, गैस और जितने भी वहाँ पे इकोनॉमिक रिसोर्सेज है उससे हाथ धोना पड़ सकता है। तो भारत को भी चाहिए कि भारत क्या है, अपने हितों को ध्यान में रखकर अपने हितों के प्रति प्रतिबद्धता दिखाए और इन मुद्दों से दूसरे देशों की तरह तटस्थ रहे, तभी भारत का ज़्यादा हित यहाँ पे हो सकता है। तीसरा पॉइंट है, भारत को इस क्षेत्र से अधिक सहयोग के लिए इन सभी देशों में अपनी द्विपक्षीय यात्राओं और कूटनीति का विस्तार करना चाहिए। चौथा पॉइंट है, इस्लामिक मित्रों से अच्छे संबंध। दोस्तों, अपने पश्चिमी पड़ोसियों के साथ भारत के संबंध विविध है। इसमें सांस्कृतिक, राजनीतिक, आर्थिक और धार्मिक संबंध शामिल है। यदि भारत में मुस्लिम समुदाय और संस्कृति पर ध्यान दिया गया तो सांस्कृतिक रूप से भारत की पश्चिम की ओर देखो नीति में आसानी होगी। तो जिस तरीके से अभी माहौल इंडिया में बना हुआ है, जिस तरीके से आ, इस्लामी जो आ, कल्चर था उसको कहीं ना कहीं ख़त्म करने की बात की जा रही है, यूपी के अंदर देख, देखा जाता है जिस तरीके से आ, नाम बदलने की जो आ, एक प्रथा वहाँ पे शुरू हुई है, तो कहीं ना कहीं उसका प्रभाव पश्चिमी देशों में देखने को मिला है। कई बार वहाँ पे भारत के खिलाफ धरना प्रदर्शन होते हैं, कई बार वहाँ पे इस प्रकार के वक्तव्य दिए जाते हैं कि भारत में मुस्लिमों के खिलाफ अत्याचार धीरे धीरे बढ़ रहे हैं और हम भारत के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन तोड़ेंगे। ठीक है, तो इस प्रकार भारत को, भारत के अंदर भी मुस्लिम समुदाय और संस्कृति पे ध्यान देना होगा ताकि हमारे पश्चिम के साथ संबंध खराब ना हो। फिफ्थ पॉइंट है पाकिस्तान केंद्रीय। हम इसे पसंद करें या ना करें, पाकिस्तान के साथ संबंधों का सामान्यकरण एक सफल लुक वेस्ट पॉलिसी की कुंजी है विशेषज्ञों के अनुसार। सिक्स्थ पॉइंट है अफगानिस्तान में स्थिरता। दोस्तों, अफगानिस्तान हमारा क्योंकि बहुत ही अच्छा एक मित्र है और ये पाकिस्तान के साथ बिल्कुल लगता है, तो पाकिस्तान को कहीं ना कहीं दबाने के लिए अफगानिस्तान हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और तालिबान द्वारा काबुल को अस्थिर करने से रोकना भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा के रणनीति के लिए एक सर्वोच्च प्राथमिकता के रूप में उभरा है, क्योंकि तालिबानी अभी शासन स्थापित हो चुका है अफगानिस्तान में, तो तालिबान क्योंकि एक आतंकवादी संगठन की तरह काम कर रहा है, कहीं पाकिस्तान से जो आतंकवाद भारत के अंदर आता है, कहीं तालिबान भी भारत के साथ उस प्रकार का सलूक ना करे, उसके ऊपर ध्यान देने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सेवंथ जो पॉइंट है वो है भारत और जीसीसी।
पाकिस्तान आदि के बीच आर्थिक एकीकरण में तेजी लाना। गल्फ कोऑपरेशन जो काउंसिल है उसके साथ और पाकिस्तान के साथ भारत को संबंधों को सुधारना होगा। आठवां पॉइंट है रक्षा कूटनीति। रक्षा कूटनीति यानी सिक्योरिटी डिप्लोमेसी। जैसे जैसे हमारे पड़ोसी, हमारे पश्चिमी पड़ोस में संघर्ष गहराता जाएगा, कई राष्ट्र नई दिल्ली के साथ सुरक्षा सहयोग बढ़ा बढ़ाने की ओर देखेंगे। बदले में भारत को इस क्षेत्र के सशस्त्र बलों के साथ सक्रिय भागीदारी की आवश्यकता है, जिसमें हथियारों का हस्तांतरण भी शामिल होना चाहिए। भारत इस क्षेत्र में अपनी सेना कब तैनात करेगा, इस पर भी दिशा निर्देशों की आवश्यकता है। और लास्ट और नाइन्थ पॉइंट है खाड़ी में क्षेत्रीय परिवर्तनों का सामना और उसका समाधान करना या फिर अपने जो विशेषज्ञ हैं वहाँ पे स्थापित करना भी भारत के लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ताकि भारत लुक वेस्ट पॉलिसी को मजबूत या पर्टिनेंट कर पाए। तो दोस्तों, उपरोक्त तथ्यों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि भारत की पश्चिम की ओर देखो नीति के द्वारा भारत के विकास को शीघ्रता से हासिल किया जा सकता है। तो दोस्तों, ये थी भारत की look west policy. I hope आपको अच्छी लगी होगी। Thank you, thanks for watching.